नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि urimax Capsule का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, urimax Capsule को कैसे लेना चाहिए और urimax Capsule की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि urimax Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। urimax एक ब्रांड नेम है। urimax Capsule के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टेम्सुलोसिन 0.4 mg होता है। urimax capsule alpha blocker drug class की दवा है। urimax Capsule का उपयोग पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर किया जाता है। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने को मेडिकल भाषा में बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया या बीपीएच भी कहते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने की वजह से बार-बार पेशाब के लिए जाना, पेशाब को थोड़ी देर भी न रोक पाना, रात को बार-बार पेशाब करने के लिए उठना, पेशाब की थैली को पूरी तरह से खाली न कर पाना, पेशाब की धार का कम होना, पेशाब करने में परेशानी या दर्द होना, पेशाब में खून आना, रुक रुक कर पेशाब आना और पेशाब करने के बाद भी बूंद बूंद पेशाब टपकना आदि लक्षण पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने की वजह से हो सकते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा बढ़ने की वजह से पेशाब का आना पूरी तरह से बंद भी हो सकता है। उम्र बढ़ने के साथ पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ना एक सामान्य बात है और ज्यादा उम्र के व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने का जोखिम अधिक होता है। urimax Capsule पुरुषों में प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है, जिसकी वजह से पुरुषों को पेशाब करने में आसानी हो जाती है। urimax Capsule प्रोस्टेट के साइज को कम नहीं करता है। urimax Capsule केवल प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है, जिसकी वजह से पुरुषों को पेशाब करने में आसानी हो जाती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि urimax Capsule को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। urimax Capsule को खाना खाने के 30 मिनट बाद लेना रिकमेंडेड होता है। urimax Capsule को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर urimax Capsule को दिन में केवल एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में urimax Capsule की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में urimax Capsule की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, चक्कर आना, सिर घूमने का आभास होना, सर्दी जुकाम होना, नाक का बंद होना, शरीर में कमजोरी होना, कमर में दर्द होना, छाती में दर्द होना, छाती में ज्यादा बलगम बनना, दस्त होना, गले में खराश या दर्द होना, उल्टी आने का मन होना, आंखों में धुंधलापन होना और नींद अधिक आना आदि साइड इफेक्ट्स urimax Capsule की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में urimax Capsule की वजह से नींद न आने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा urimax Capsule की वजह से सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और सेक्स के दौरान सीमन निकलने की मात्रा भी असामान्य हो सकती है। महिलाओं के लिए urimax Capsule का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए महिलाओं को urimax Capsule का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका urimax Capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।